gadar-2 फिल्म के प्रदर्शन पर रोक लगाने के लिए किसी भी मुस्लिम वकील ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर नहीं की है। सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर किया जा रहा है, जिसमें दावा किया जा रहा है कि अदील अहमद नाम के एक मुस्लिम वकील ने भारत के सर्वोच्च न्यायालय में gadar-2 फिल्म पर प्रतिबंध लगाने की याचिका दायर की थी। 26 जनवरी 2023 को रिलीज होने वाली है। पोस्ट के अनुसार अधिवक्ता ने फिल्म निर्माताओं पर मुसलमानों की धार्मिक भावनाओं को आहत करने का आरोप लगाते हुए उच्चतम न्यायालय से gadar-2 फिल्म के प्रदर्शन पर रोक लगाने की अपील की थी। आइए पोस्ट में किए गए दावे की पुष्टि करते हैं। जब हमने यह पता लगाने की सर्च किया कि क्या आदिल अहमद नाम के किसी मुस्लिम वकील ने gadar-2 फिल्म पर बैन लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है, तो हमें इंटरनेट पर ऐसी कोई खबर नहीं मिली। हालांकि जी स्टूडियोज ने 2023 में gadar-2 की रिलीज की पुष्टि की। उन्होंने अभी तक फिल्म की आधिकारिक रिलीज की तारीख की घोषणा नहीं की। कम से कम अगस्त 2022 से सोशल मीडिया पर यही संदेश प्रसारित किया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता आदिल अहमद ने इंडिया टुडे की टीम को एक वीडियो जारी कर सोशल मीडिया पर उनके नाम को फर्जी बताने वाली इन अफवाहों पर सफाई दी। आदिल अहमद ने वीडियो के माध्यम से स्पष्ट किया कि उन्होंने gadar-2 फिल्म पर प्रतिबंध लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में ऐसी कोई याचिका दायर नहीं की है। आगे आदिल अहमद ने कहा कि वह गदर फिल्म और सनी देओल के बहुत बड़े फैन हैं। अप्रैल 2022 में उत्तर प्रदेश के जरवा गांव के एक निवासी ने यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखकर महमूदाबाद किले में gadar-2 की शूटिंग को रोकने की मांग की। ग्रामीणों ने फिल्म निर्माताओं पर किले को पाकिस्तान की इमारत बताकर पाकिस्तान का झंडा फहराने का आरोप लगाया। दिसंबर 2021 में gadar-2 निर्माताओं द्वारा फिल्म की शूटिंग के लिए इस्तेमाल की गई संपत्ति के मालिक यदुनंदन शर्मा ने चालक दल पर उनकी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने का आरोप लगाया और निर्माताओं से उनकी संपत्ति पर शूट किए गए फुटेज को हटाने की अपील की। इन दोनों घटनाओं के शिकायतकर्ता मुसलमान नहीं थे। 2001 में गदर फिल्म की रिलीज के दौरान पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय में एक याचिका दायर की गई थी, जिसमें फिल्म की स्क्रीनिंग को रोकने के निर्देश की मांग की गई थी। याचिकाकर्ताओं ने फिल्म निर्माताओं पर सिख धार्मिक भावनाओं को आहत करने का आरोप लगाते हुए अदालत से फिल्म से आपत्तिजनक दृश्यों को हटाने के लिए निर्देश जारी करने की अपील की। लेकिन हाल ही में gadar-2 फिल्म रिलीज से पहले gadar-2 रिलीज के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में ऐसी कोई याचिका दायर नहीं की गई थी।